चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मेरा हुवे कफन स्वदेशी मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उसकाम में लगा हूं और कुछ फुटकर बीमारियां बताता हूं, एक मेडिसिन के बारे में बताता हूं, बीमारियां उससे जुड़ी, एक बहुत अच्छी दवा आपके घर में है, पांग में जो चूना खाते हैं न चूना, ये बहुत अच्छी मेडिसिन है, चूना, कई बीमारी ठीक होती है, जैसे आपको जॉन्डिस हुआ पी लिया चूना खाई ये फिरा बहुत अच्छी दब है गन्य का रस लीजे उसमें चूना मिला के पी लीजे चूना लीजे के उंके दाने के बराबर और गन्य का रस ले लीजे एक गिलास और गन्य का रस ना मिले तो गुड़ का पानी यही चूना जो है ना नपुन सक्था की भी दवाए इंपोटेंसी हो बेस्ट मेडिसिन करीका वही है यह उंके दाने के बराबर चूना गन्मे के रस्म है नहीं तो गुड़ के पानी में पेना यह चूना बहुत अच्छी दवा है जॉइंस पेन के लिए अगर गुटने में दर्द है कमर में दर्द है कंदी में दर्द है चूना यह उंके दानी के बराबर पानी में बिला के पी सकते हैं दही में डाली के खा सकते हैं दाल में बिला के पी सकते हैं कि रस कोई जूस में भी पी सकते हैं जॉइंट से बहुत जिल्दी पर हड़ी का दर्द कितना भी है वो चूना ठीक परेंगे कि एक बहुत खराब बीमारी है ना इस पॉंडलाइटिस उसमें चूना बहुत अच्छी मेडिस है आपके जो पीठ की रिड़ की हड़ी है इसमें लंबर रीजन में अगर आपको कुछ प्राब्लम है अगर हड़ी तूट गई है उसको जल्दी जोड़ना है तो चूना ख़ई गयों के लाने के बराबर दही में नहीं तो छाच में नहीं तो दारी में पानी में किसी तरह से ख़ई हमारे घर में छोटे बच्छे हैं उनकी लंबाई बढ़ानी है तो चूना खिलाएए दो-तीन साल लगाता है और उतना ही दीजिए ग्यों के दाने के बड़ा दही में दाली में किसी हमारे घर में अगर ऐसे बच्चे हैं जो मेंटली थोड़े से भीक हैं मानेसी ग्रूप से कमजोर हैं मेंटली डिटार्ड़ जो बच्चे होते हैं मती मंद उन सबको चूना दीजिए दो-तीन साल लगाता है ऐसे दीजिए दही में गन्ने के रसमें या तो दाल आदी बहुत अच्छे से ठीक हो यह चूना बहुत अच्छे से काम आता है जब आपक नाखून में कोई इंफेक्शन हो जाए नेल्स में कोई भी बीमारी है इंफेक्शन है तो आप चूना दीजिए बहुत अच्छे से ठीक हो यह जो चूना है ना आप इसको जरूर हरेक उस मां को दीजिए जिसकी उम्र पचास वर्श हो पहीं जब भी कोई मां पचास वर्श के आसपास की उम्र में आती है तो उनका मैंसी साइकल बंद हो जाता है उस समय जो मेनोपॉस पीरेड शुरू होता है उसकी सारे कॉम्लिकेशन चूने से ठीक होते है अक्सर हमारी माताओं को बढ़ती हुई उम्र में ऑस्टियो पोरोसिस हो उसको जरूर चूना खिलाइए गयों के दाने के बराबर चूना और एक कप अनार के रस में अनार का रस और गयों के दाने के बराबर चूना रोज किसी भी गर्ववती मां को नाश्टा करने से एक घंडे पहले दीजें क्यों के गर्वती मां को केल्शियों की सबसे ज्यादा जरूरत है और ररन की बहुतılar है यह अनार के रस में ऑर चूने में केल्शियों तो ला केलशन का यह कॉंबिनेशन है अनारकरस और चून हमने देखा कि जो माता है नौ महीने लगाता है चूना खाएं और अनारकरस की है वो सभी की बिलीवरी नॉर्मल होती है दूसरा फाइदा यह है कि बच्चें जो जन्व लेते हैं वह बहुत ऒंदी होते है are those कॉAh को बीकिशर हुआ और थीसरा सबसे बड़ा फाइदा यह होता है कि जिन बच्चों की माताउं में यह चूना खाया है अनार के रस्में वह बहुत इंट्रीजेंट है बहुत बुली है क्योंकि ब्रेन और बॉड़ी दोनों का डवलप्मेंट चूना करता है हर मां को बोलिये कि गर्भावस्था में जरूर रखाये चूना और अनार का रिस्त है हम डॉक्टर के द्वारा लिखी हुई कैल्शियम की गोलियां खाते हैं और वो महंगी भी बहुत हैं और उनके रिजर्ट इतने अच्छे नहीं चूना सस्ता भी बहुत है क्वालिटी में बहुत अच्छा मिलावट होती है क्योंकि इतना सस्ता है कोई मिलावट क्या करें क्योंकि हर चीज से नहीं है जो भी इसमें मिलाई जाए और कभी भी चूना मिल जाएगा पार्वाली की दुकान में कभी भी आप ले सकते हैं और मेरा तो एक छोटा सा सजजेशन है आप चूने के दो फाइने एक तो कैल्शियम मिलेगा दूसरा पानी को यह शुद्ध कर देता है कि चूने से पानी सबसे ज़्यादा शुद्ध होता है कि अब यह एक 10 लिटर का मठका है मांनों दस लिटर के मठके में चापर के यह के दस पंद्रे दानीं के बराबर चूने डादके के 20 लिटर के मठके में उसका डबल कर दूसुद्ध जो भी चूने का पानी पयेंगे उनको जिन्दगी में इस तो खुन की कभी नहीं होगी मनिक ब्लड बराबर बनेगा खून बढ़ाता है चुना हीमो हीमोग्लोबिन को अगर आप महसूस करते हैं कि कम हुआ तो चूना शुरू कर दो बढ़ जाता है पान में भी खा सकते हैं बस इसमें एक ही बात है कि पान में चूना खाएना तो उसमें कथा ना यह जो कथा है यह प्रॉब्लम करता है यह जो कथा आ रहा है आज कल बजार में यह सब नकली है क्योंकि असली कथा बहुत मेहगा हैं तो कोई पानवाला उसे नहीं लगाता है और यह नकली कथा सब कैंसर से तो आप चूने का पान खाएं कथा ना उन दृड़ा और इसमें है उस पांद में सुपारी के अलावा जैसे वो पांद में ले लें लाइची लेने लाउंग लेने, और अगर आप डालना का सुभा दाना डालें यह कुछ और डालें लेकिन सुपारी नहीं, यह बहुत प्रॉब्लेमेटिक है, यह ढाईटेस्ट हैं। यह सब स्टोन में कनवर्ट होती है इसलिए सुपारी ना खाएं चूने का पान खाएं बहुत अच्छा और चूने का पान बेस्ट कॉंबिलेशन है आई में देखो मैं आपको बताओ चूना बात नाशक है मने बात की हर बीमारी की चूना दवा है ऐसे और पान जो है ना पित की जितनी बीमारियां है कफ की जितनी बीमारियां है पान उन में और शदी है तो चूने का पान अगर आप खा रहे हैं तो बात पित कफ नाशक चीज खा रहे हैं तो आप तो बीमारी नहीं पड़े ऐसा अगुद कॉमिनेशन है चूने का पान तो मुझे ऐसा लगता है कि सब गर में पांदान रहता है। मैंने तो कई शादियों में देखा है। दहेज में पांदान देते हैं। बिहार में देखा, जारखण में देखा, आसाम में देखा। बेटी को कुछ और दे ना दे, लेकिन पांदान जरूर देते हैं। बराववा पान और चूना। तो ये शायद इसलिए हुआ कि हमें कैल्शियम की बहुत जरूरत है शरीर को। और एक कैल्शियम कंभ को जाए शरीर में तो सबतर बीमानिया आजाए एक कैल्शियम के कम होने से। तो भारतवासियों ने ये देखा होगा कि कैल्शियम कम होने से इतनी पुख्लिफ हैं, तो इसलिए चूने के पान की परंपरा आए हमारे देशम। तो आप चूने का पान खाईए, चूना दही में डाल के खाईए, चूना पानी में खाईए, दाल में डाल सकते हैं, दाल बनाते हैं न थोड़ा चूना डाल दीजिए, दो खाएगा सबको मिलेगा तैंशे, किसी भी तक, दूद में नहीं खा सकते हैं, दूद छोड़ कर किसी और एक आखरी बात चूने के बारे में है वो यह कि जिनको स्टोन की प्रॉब्लम है या तो गॉल्ब्रेडर स्टोन है या तो किड्नी स्टोन है या तो मूत्र पिंड में वो चूना ना खाने जब तक कि स्टोन नहीं निकलता